हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ potato smiley, जो बहुत ही कम चीज़ों में तैयार हो जाएंगे, जो घर पे मौजूद होती हैं। तो चले बनाना स्टार्ट करते हैं। potato smiley बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो आलू, जिनको मैंने बॉयल करके अच्छी तरह से कद्दूकश कर लिया है। हमने इन्हें मैश नहीं करना, हाथों से कद्दूकश करना है। थ्री टेबल स्पून लिया है मैंने कॉर्नफ्लोर, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून नमक, थ्री स्लाइस लिए हैं ब्रेड के। तो सबसे पहले हम ब्रेड के ब्रेड क्रम्ब बना लेंगे। ब्रेड को इस तरह से छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। तीन अदद मैंने ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें मैं ऐड करूँगी कद्दूकश किए हुए आलू, जो हमने लिए थे आधा किलो। और अब इसमें ऐड करेंगे four tablespoon bread crumb, three tablespoon cornflour, लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जैसे डो गूंदते हैं ना, बिल्कुल वैसे इसे गूंद लेंगे। और अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा ढीला है, पतला पतला सा लग रहा है आपको, तो इसमें आप ब्रेड क्रम्ब और ऐड कर लें। तो ये देखिए, डो को मैंने अच्छी तरह से गूंद लिया है। अब इसे मैं आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दूंगी ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो ये देखें, ये मैंने बटर पेपर लिया है। अब इसके दोनों साइडों पर मैं थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगाऊंगी और फिर इसके ऊपर हम डो रखेंगे। इसी तरह से अगर हम डो रखेंगे तो वो साथ चिपक जाएगी। इस तरह से बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे अच्छी तरह से, कोई भी जगह खाली ना रहे। और अब इसे उल्टा कर देंगे। ये देखें इस तरह से, और दूसरी साइड पर भी इसी तरह से ऑयल लगा लेंगे।
तो ये देखिए डो मैंने ले ली है। डो को फ्रिज में रखे हुए आधा घंटा हो गया था। अब मैं हाथों से पहले डो को इस तरह से सेट कर लूँगी, फिर बेलन के साथ बेलेंगे। तो ये देखें, इसे मैंने अच्छी तरह से बेल लिया है। ये चारों साइडों से इक्वल है। आपने भी इसे चारों साइडों से इक्वल रखना है। अब मैं एक कुकी कटर लूँगी और इससे उसकी गोल शेप में हम काट लेंगे। ऊपर से हम प्रेस करेंगे और इस तरह से हल्का हल्का सा हिलाएंगे ताकि इसकी शेप बिल्कुल गोल हो। तो ये देखें, पीछे से इसे प्रेस करेंगे और ये बाहर निकल आएगा। तो ये देखें, ये इस तरह का मैंने एक स्ट्रॉ ले लिया है। तो इसकी इस साइड से हम इसकी आइस बना लेंगे। ये देखें, इस तरह से इसे घुमाएंगे तो इसकी आइस बन जाएंगी। अब मैं एक चम्मच लूँगी, ये जो सूप वाला चम्मच होता है ना, वो वाला प्लास्टिक का चम्मच हमें चाहिए। तो ये देखें, इससे हम इसकी स्माइल बना लेंगे। थोड़ा सा इसे ऊपर की तरफ, थोड़ा सा नीचे की तरफ प्रेस करेंगे और इसकी अच्छी सी स्माइल बन जाएगी। ये देखें, लग रहा है ना बहुत ही प्यारा। तो व्यूअर्स, ये देखें हमारी सारी potato smileys तैयार हैं। इनकी बहुत ही अच्छी तरह से शेप मैंने बना ली है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैंने डाला है दो कप ऑयल। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें छोटा सा टुकड़ा मैं डो का डालूंगी। तो ये देखिए, हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं ना, तो मतलब हमारा ऑयल स्माइलीज फ्राई करने के लिए तैयार है। तब एक एक स्माइलीज मैं इसमें ऐड करूंगी और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इनका लाइट सा गोल्डन कलर हो गया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इनको हमने लाइट गोल्डन कलर का करना है, डार्क बिल्कुल भी नहीं करना।
तो जी व्यूअर्स, ये रही हमारी आज की potato smiley की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी और आप अपने घर में ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके potato smiles कैसे बने हैं। मेरी इस रेसिपी को अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।